नमस्कार, मैं अमित भोबिया। दोस्तों, क्या आपको मालूम है कि खेत में दो प्रकार के कीड़े होते हैं? एक अच्छे वाले जो आपकी फसल को बचाते हैं और आपकी फसल को बचाने के लिए बहुत सारी मेहनत करते हैं, लेकिन दूसरे कीड़े वो होते हैं जो आपकी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। बहुत से किसान भाइयों को ये पता ही नहीं है कि कौन से अच्छे कीड़े हैं और कौन से बुरे कीड़े हैं। हम जब Insects के लिए स्प्रे करते हैं तो सबको मार देते हैं। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कौन से अच्छे कीड़े हैं और कौन से बुरे हैं और कैसे वो अपना काम करते हैं, और इससे आपको ये समझ आएगा कि कीड़ों की कितनी जरूरत है आपको अपने खेत में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो, लेकिन वीडियो शुरू करूं उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए और ऑल के ऊपर क्लिक कर लीजिए। हम भी तो वीडियो बनाने में मेहनत करते हैं, तो अपने सुझाव कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। तो शुरू करते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं उन कीड़ों के बारे में जो नुकसान पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले नाम आता है कोलोराडो पोटैटो बीटल का। ये क्या करता है, लीफ जो है उसको खाना शुरू कर देता है और अगर ये बहुत ज्यादा संख्या में हो जाएं तो पूर्ण रूप से पौधे को खत्म कर सकते हैं। फिर बात करते हैं स्टिंक बग का। ये कुछ ऐसा दिखता है और ये छोटे fruit और छोटी सीडलिंग्स यानी छोटे प्लांट जो निकलते हैं उनको खत्म करने का काम करता है, उनको खाने का काम करता है। फिर आता है विलीव्स। ये क्या करते हैं, ये जो बीज आपने डाल दिया उनके अंदर होल करने का काम करता है और ये बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता है अगर आपके खेत में बहुत ज्यादा मात्रा में हो जाए तो। एक आपने देखा होगा स्पाइडर माइट्स, जब भी हम खेत में जाते मकड़ी के जाले लगते रहते हैं, तो वो जो स्पाइडर है जिस पत्ते पे होगी वो तो एक तो टॉप के पत्तों पे होगी, ये बात ध्यान रखना, नए पत्ते जो उभरते होंगे उनके ऊपर होगी। ये स्पाइडर क्या करती है, उसका जूस चूसने का काम करती है और जूस चूसने के साथ साथ पत्ते को खराब कर देती है। फिर आती है बात व्हाइट फ्लाई की, और ये है सबसे खतरनाक। एक बार बहुत ज्यादा मात्रा में अगर व्हाइट फ्लाई आपके खेत में हो गई तो उसके बाद फसल को बचाना काफी मुश्किल हो जाता है। उसका कारण ये है, एक तो ये जूस चूसती है, दूसरा एक ब्लैक फंगस के लिए एक लिक्विड निकालती रहती है, यानी कि एक वैक्स टाइप गम जो है वो पत्तों पे फैला देती है और उससे ब्लैक फंगस जो है वो बढ़ जाती है। फिर बात आती है लीफ होपर की। अब कई लोग इस पे ये कहते हैं कि ये बेचारा क्या करता है, ये तो पत्ते खाता है, ये तो जूस पीता है, ये थोड़ा पीता है तब तक ठीक है, लेकिन जब ये थोड़ा ज्यादा पीने लग जाए और उसी के साथ साथ जो एक लिक्विड सेक्रेट करता है उससे बैक्टीरिया का इन्फेक्शन फैलता है और बैक्टीरिया का इन्फेक्शन फैलने से पौधा जो है वो खराब हो जाता है। फिर बात आती है कैटरपिलर्स की।
ये जो कैटरपिलर है ये सबसे खतरनाक है। क्यों? ये फूल नहीं छोड़ते, ये पत्ता नहीं छोड़ते, नए पत्तों को तो बिल्कुल नहीं छोड़ते और छोटे फ्रूट जो लगते हैं उनको भी नहीं छोड़ते। फिर बात आती है aphids की। aphids जो हैं, एक तो प्लांट का रस चूसते हैं और नए नए पत्तों से चूसते हैं, पत्ते के नीचे वाले हिस्से से भी चूसते हैं, और उससे क्या होता है, पत्ते की जो ताकत है वो खत्म कर देते हैं, पौधों की ताकत खत्म कर देते हैं। पौधा जब फ्रूट बनाता है तो फ्रूट की अच्छी क्वालिटी नहीं आती। और मिलीबग, ये सॉफ्ट सेल का मुलायम सा एक जीव जो बड़ी तेज रफ्तार से फैलता है और जिस पौधे पे फैल जाए उसको एकदम जकड़ के रख देता है, खत्म करके रख देता है। लेकिन जो Insects इनको मारने का काम करते हैं, यानी कि हमारे दोस्त जो इंसेक्ट हैं, अब उनके बारे में जानते हैं। सबसे अच्छा दोस्त है लेडी बग। इसे कहते हैं जबरदस्त शिकारी, क्योंकि जितने भी सॉफ्ट सेल वाले aphids हैं, मिलीबग है, ये इनको खाने का काम करता है या फिर करती है बोल सकते हैं, क्योंकि लेडी लग गया इसके आगे। तो ये लेडी बग जो है सबसे जबरदस्त शिकारी है और ये पूरा दिन खाती रहती है। जितने ये जीव मिल जाते हैं छोटे छोटे, इनको सबको चुन चुन के मारती है। दूसरा प्रेइंग मेंटिसिस, इसका काम क्या है, ये हवा से ही ये उड़ने वाले जीव हैं, इनको पकड़ पकड़ के मार लेता है, मक्खियों को, व्हाइट फ्लाई को, इन सबको। और फिर आते हैं प्रिडिक्टर वास्प। ये क्या करते हैं, क्रॉप को डैमेज करने वाले जितने भी इंसेक्ट इनको मिलते हैं उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल करते हैं, क्योंकि उनके बच्चों को मारते हैं। और उसके बाद में नाम आता है पैरासाइट वास्प का। इसका जबरदस्त का, काम है। ये क्या करता है, जो Insects होते हैं उनके अंदर छेद करता है, उन्हें मारता है पहले, फिर उनके अंदर छेद करता है, फिर अपने अंडे उनके अंदर देता है। यानी खुद के बच्चे दूसरे इंसेक्ट के अंदर पैदा करने के लिए उन्हें पहले मारता है, फिर उनके अंदर अपने अंडे छोड़ता है और उसके बाद में जो है ये अपनी जनसंख्या बढ़ाता है। इससे क्या होता है, जितने नुकसान पहुंचाने वाले वो जीव हैं उनको ये मार देता है, उनकी पॉपुलेशन को कंट्रोल कर लेता है। और फिर हमारा एक दोस्त ये मोटू, जिसे हम डंग बीटल कह देते हैं, इसका काम क्या है, जितने मर गए उन सबको रिसाइकल करना, मिट्टी में मिलाना, या फिर मिट्टी में कुछ ऑर्गेनिक मिल गया उसको वहां से रिसाइकल करना, इसका सारा दिन मिट्टी के साथ खेलने का काम है। तो इस तरह से दोस्तों जो मैंने आपको जीव बताए हैं, ये जो अच्छे वाले हैं इनको आप बचाने का प्रयास कीजिए। और बहुत से ऐसे लोग हैं जो ऑर्गेनिक खेती करते हैं, वो अच्छे जीवों को स्पेशल अपने खेत में छोड़ते हैं और उससे जो नुकसान पहुंचाने वाले जीव हैं वो अपने आप खत्म हो जाते हैं। खैर, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अगर इसमें लगा हो कि मैंने एक किसान को ज़रूरी बात होती है जो पता होनी चाहिए, वो दो परसेंट तीन परसेंट ही बताई है, तो भी आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना चाहिए और हमें सजेशंस देने चाहिए, क्योंकि आप हैं तो हम हैं। देखते रहिए ABC INDIA.